तो आज हम become English champion का जो बुक है, इस बुक से एक बहुत ही बढ़िया जो स्ट्रक्चर सीखेंगे। उस स्ट्रक्चर का नाम है On the pretext of. देखिए, On the pretext of कि हम कभी कभार बात करते हैं कि I have come to meet you on the pretext of going to the temple. हम कभी कभार ऐसे भी बोलते हैं, मैं तुमसे मंदिर जाने के बहाने मिलने आया हूँ, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा किताब है और गाइस ये बुक ना पढ़ने को बहुत ही अच्छा लग रहा है, लगता है मुझे, और मैं हर समय इस बुक को अपने पास रखता हूँ। और क्या बोलूँ become English champion के बारे में गाइस, के अंकुश सर ने तो धमाल ही मचा दिया है चारों ओर, सभी बुक्स का बाप है ये। देखिए बुक्स के बारे में तो मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा क्योंकि बहुत सारे बहुत कुछ बोल चुका हूँ इस बुक्स के बारे में, इस बुक के बारे में। तो ऐसा लगता है कि मैं हर वक्त इस बुक की चर्चा ही करते रहूँ आपके साथ। पर आज देखेंगे एक स्ट्रक्चर, बहुत ही अच्छा स्ट्रक्चर है। वो मुझसे किताब खरीदने के बहाने मिलने आया है। He has come to meet me on the pretext of purchasing a book. मैंने मम्मी से बुक खरीदने के बहाने लगाकर पैसे लिए। I took money from my mother on the pretext of purchasing a book. वो अपनी पहली वो सॉरी वो अपनी सहेली के घर जाने का बहाना लगाकर उससे मिलने गई थी। He had gone to meet him on the pretext of going to her friend's home. क्या तुम मंदिर जाने के बहाने नहीं आए थे? Had you not come on the pretext of going to the temple? Guys, कोई भी स्ट्रक्चर आप जब सीखते हो ना तो एक चीज़ ध्यान में आपको रखना होगा कि देखिए कोई भी स्ट्रक्चर जब आप सीखते हो, जैसे on the pretext of, इस स्ट्रक्चर के बारे में बारे में अब मैं अभी बात कर रहा हूँ, तो इस स्ट्रक्चर को आप कैसे आपको प्रैक्टिस करना है। देखिए आपको जब एक जो पॉजिटिव सेंटेंस होगा, नेगेटिव सेंटेंस आपको करना होगा, नेगेटिव सेंटेंस भी आपको करना होगा। नेगेटिव सेंटेंस के बाद उसको आपको इंट्रोगेटिव भी करना होगा। इंट्रोगेटिव के बाद interrogative negative, W H interrogative, ऐसे करके आपको प्रैक्टिस करना होगा। फिर भी जाके फिर जाके आपको इंग्लिश स्पीकिंग में पकड़ आपको मजबूत होगी। तो मैं यही बोलना चाहता हूँ कि गाइस देखिए, हर रोज़ एक चैप्टर को पढ़िए। मैं दूसरे चैप्टर की ओर भी जाऊँगा, पर आज नहीं, इस वीडियो में नहीं, नेक्स्ट वीडियो में आऊँगा। रोज़ एक चैप्टर करके हम लोग become English champion पढ़ेंगे। सो, मैंने uh, क्या पढ़ा गाइस आज? I have come to meet you on the pretext of going to the temple. I he has come to meet me on the pretext of purchasing a book. I took money from my mother on the pretext of purchasing a book. इतना easy है guys. She had gone to meet him on the pretext of going to her friend's home. क्या तुम मंदिर जाने के बहाने नहीं आए थे? Had you not come on the pretext of going to the temple? Uh, why did you take money from your uh, from your father on the pretext of lending it to me? Uh, have you come here on the pretext of going somewhere else? क्या तुम यहाँ कहीं जा uh, कहीं और जाने का बहाने बनाकर आए थे? Have you come here on the pretext of going somewhere else? तो गाइस और क्या चाहिए, इतना इजी बुक्स मैंने आज पहले कभी नहीं देखा गाइस। तो मैं इतन ऐसे ही इतना इस बुक का प्रशंसा नहीं करना चाहता हूँ, क्योंकि ये बहुत ही ज़बरदस्त बुक है और ये सबका बाप है बाप है। मैं इस, इस बुक को हर हमेशा अपने साथ रखता हूँ गाइस। ये बहुत ही अच्छा बुक है, आप भी परचेस कीजिए और सीखिए इंग्लिश। कौन मना किया है आपको?